हमारे मुम्रा शहर में पहली बार क्रिकेट कोचिंग स्टार्ट हुई है जिसके कोच खुछ जावेज जैस खान है जो की मुम्बई रंजी ट्रॉफी के बड़े खिलाडी है जावेज ने रंजी दे गौड आफ क्रिकेट यानी सचिन टिंडूलकर के साथ खेली है जिस वक्त और भी बड़े खिलाडी पिच पर उतरे हुए थे जावेज जैस ने बीड़ा उठाया है कि यूद को क्रिकेट से जोड़ा जाए कोचिंग मुम्बई के जेके टर्फ में ही की जाएगी ये टर्फ और सीजन टर्फ है स्कूल और ग्रूप कोचिंग भी की जाती है महीं स्लामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स मुम्बई में गली नाके और में रोड पर ऐसे सीची टीवी कैमरे लगाए गये हैं लोगों की सुरक्षा के लिए ताकि जो भी अपराधिक घटनाए हो वो इन सीची टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो सके और अ सामने आया है मुम्रा के चाद नगर बाबा मेडिकल के पास से आपको बता दे एक पोल पर यहां तीन सीची टीवी कैमरे लगे हैं मगर उसके उपर बैनर लगाने की वजह से दो सीची टीवी पूरी तरीके से ढग गये हैं ऐसे में कोई भी अपराधिक घटनाएं अगर य साइट का जो कैमरा है उसके ऊपर बैनर आ रहा है और इस पुरे मामले में अस्थानिय निवाजी इम्रान खान ने बताया है कि जब यह बैनर लगाया जा रहा था उसी वक्त मना किया गया था कि आप CCTV के ऊपर ये बैनर ना लगाएं लेकिन लोगोने माना नहीं और ये बै पूरे मामले में जो अस्थानिय निवासी हैं इम्रान खान उर्फ इम्रान राडो इन्होंने क्या जानकारी दी है मेरा नाम है इम्रान खान और लोग यह इम्रान राडो के नम से जानते हैं जैत बॉल डाइब गलियों का हो रहा है जैसा एक चोरी के अंधर होईती बैटरी की विधि यह बाजवाले बीडिनिंग में एक नहीं गाड़ी गई चोरी कैमरा लगे लगा रहे था एक उससे महलम हो जाता क्या भाई को लेके गया तो वह डीटेल में को उससें पर उधर मिली थी तो मैंने का यह जो बैनर लगा यह जो बैनर लगा यह यह बैनर अभी या के अभी समा यह दाल के अपना यह किया था तो यह कैसा कुछ चर्शियों ब्योड़े हैं तो याने यह किये याने क्या बोले बोले नहीं हटेंगा बैनर बैनर जैसा है वैसा ही रहेंगा